इस वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तो आज है 19 जुलाई 2019 और यह हमारी 199 वे भी क्लास है 12 important questions आपके लेकर आए हैं जो आपके exam और आपके knowledge की द्रश्टी से बहुत important है इन questions को आप note कर लें क्योंकि यह आपके exam में पूछे जाते हैं साथी questions related important fact भी हम आपको बताते हैं तो वो भी आपको याद रखने है दोस्तो अगर आपको MPG के और current affairs related कोई भी problem जाती है तो आप हमें comment box में जरूर बताए हम आपके answer जरूर करेंगे चलते हैं दोस्तो question number first हाली में किसने 15 दिन के भीतर चौथा gold medal जीता है तो दोस्तो इसका सही option है हमादास हाली में हमादास ने 15 दिन के अंदर चौथा gold medal जीता है दोस्तो इन्होंने चेक गडराज में 200 मीटर की दोड मात्र 23 दिसंबलाव 2-5 सेकंड में पूरी की है इसके साथ इन्होंने चौथा gold medal जीता है दोस्तो आपको बतादे हमादास का जन्म 2000 में असम की नागव जिलों में हुआ था दोस्तो एक और important fact इनके बारी में बता दें तो AIIF Under 20 Athletics Championship में इन्होंने शोन पदक जीता है और ये उपलब्धी प्राप्त करने वाली भारत की पहली महिला एथलेट है दोस्तो इन्होंने एजिया खेलों में भी शोन पदक जीते हैं तो आपको इनका नाम याद रखना है नाम हेमा दास next question हाली में किसे 36 गड़ में नया राज़पाल बनाया गया है दोस्तो इसका सही option है अनुसुया उइके हाली में अनुसुया उइके को जो है वो 36 गड़ में नया राज़पाल बनाया गया है इससे पहले दोस्तो 36 गड़ की राजपाल थी अनंदी बेन बटेल और इनकी जगहे अब अनुसुया उईके को 36 गड़का राज़पाल बनाया गया है दोस्तो ये मद्यप्रदेश में राज़सवा सदस्य हैं मौजूद समय में मद्यप्रदेश की राज़पाल अनंदी बेन के पास 36 गड़का अतिरेक्त प्रभार था दोस्तो इसके बाद इन्हें यह प्रभार यानि अनुसुया उईके को राज़पाल का प्रभार दिया गया है आपको बता दें ये मद्यप्रदेश सरकार में बाल, विकास और महिला, मंत्री भी रह चुकी है दोस्तो 2000 में ये राज़्टी महिला आयुकी सदस भी रही है तो आपको इतना अनुसुया उईकी के बारे में याद रखना है दोस्तो अब बात आईए 36 गड़की तो आपको मैप में 36 गड़की बारे में बता दें मैप में ये जगह 36 गड़को दरसाती है 36 गड़की इस्थापना एक नॉमबर 2000 को की गई थी मद्यप्रदेश से ब्रभाजन करके दोस्तो यहां पर हाली में जो राज़पल बनी है वह है अनुसुया उईके 36 गड़के मुक्यमंद्री है भूपेश, बगेल और राज़धानी है रायपोर तो इतना आपको 36 गड़के बारे में याद रखना है नेश्ट गड़के दोस्तो हाली में कौन आंद्परदेश की नए राज़पाल बने है दोस्तो इसका सही उफ्शन है विश्वा भूशन हरी चन्दन हाली में बिश्वा, भूशन, हरीचंदन, आंद्रप्रदेश की नए राजपाल बने है दोस्तो ये भारतिय जंता पार्टी के वरिष्ट नेता है और इन्होंने ESL नर्सिम्मा की जिगाए है आंद्रप्रदेश की नए राजपाल पद का संभाला है दोस्तो 1971 में हरीचंदन, भारतिय जंसंग की सदस्ते, बाद में ये 1980 से 1988 तक भारतिय जंता पार्टी ओडिशा राज में अध्यक्ष भी रहे है तो आपको इतना विश्वा भूषन हरीचंदन के वारे में याद रखना है, ये आंद्रप्रदेश की नए राजपाल बने है दोस्तो अब बात आईए आंद्रप्रदेश की तो आपको मैप में आंद्रप्रदेश के वारे में बताएं मैप में ये जगह है आंद्रप्रदेश को दरसाती है आंद्रप्रदेश की स्थापना एक अक्टूबर 1953 में की गई थी दोस्तो यहां पर जो गवर्नर बने है उनका नाम है विश्वा भूशन हरीचंदरन और मुख्यमंत्री है के चंदर सेखर राव आंद्रप्रदेश की र किया गया है जिसका सही ओफ्षन है दोस्तो जस्टिस सिगरी हाली में जस्टिस सिगरी को सिंगापूर इंटरनेशनल कमर्शियल कोर्ट में नियाधिस न्युक्त किया गया है बारत की सरवोच न्याले के पूर्व नियाधिस जस्टिस सिगरी को सिंगापूर इंटरनेशनल 2019 से 4 जनवरी 2021 तक रहेगा दोस्तो आपको जस्टिस सीक्री के बारे में बता दे कुछ important fact ये 1977 में दिल्ली में अधिवक्ता के रूप में enrolled किये जा चुके हैं 1999 में दिल्ली उच्च नियाले के नियाजीस भी रहे चुके हैं दोस्तो 6 मार्च 2019 को भारत की सरवोच नियाले के नियाजीस के रूप में सेवा निर्वित किये गए हैं तो आपको इतना जस्टिस सीक्री के बारे में याद रखना है नियाजीस दोस्तो हाली में किस बीवी ने अपना इस्थापना दिवस मनाया है तो दोस्तो इसका सही ओफ्रन है डॉक्टर हरी सिंग और विश्वित्याले ने अपना इस्थापना दिवस मनाया है दोस्तो 18 जुलाई 1946 को सागर यानि हरी सिंग और विश्वित्याले की स्थापना की गई थी दोस्तो ये भारत की अठारवी विश्वित्याले है और एक और इंपूर्टेंट फेक्ट दोस्तो आपको बता दें ये मद्यप्रदेश की पहली विश्वित्याले है और मद्यप्रदेश की पहली विश्वित्याले इसलिए भी है क्योंकि ये आजादी की पहले बनाई गई थी यानि 1946 में इस विश्वित्याले को डॉक्टर हरी शिंग गौर्द्वारा बनाया गया था और इनहीं के नाम प Bloomberg की सबसे अमीर की सूची में पहले इस्थान पर कौन है तो दोस्तो इसका सबसे अमीर सूची में पहले इस्थान पर है दोस्तो आपको बता दें इनकी कंपनी का नाम क्या है तो जैफ वेजोस की कंपनी है Amazon और ये USA से हैं इनकी नेट वर्थ जो डॉलर में है वह 125 अरब डॉ जाए तो 8.62 लाख करोर रुपए इनकी नेट वर्थ है दोस्तो इसी लिस्ट में दूसरे इस्थान पर है वर्नार्ड अर्नॉल्ड और तीसरे इस्थान पर है विल गेट्स जो ऐसा पहली बार हुआ है हाली में कि विल गेट्स तीसरे नंबर पर आये हूं तो आपको इतना इस लिस्ट की बारे में याद रखना है कोशन दोस्तो हाली में किसे सागर संभाग कमिशनर बनाया गया है तो दोस्तो इसका सही उप्षन है अमरपाल सहन हाली में अमरपाल सहन को सागर संभाग का कमिशनर बनाया गया है दोस्तो मध्यपरदेश सासन के सामान पर सासन ट्रांसफर किये हैं जहां IAS अमरपाल सह को सागर संभाग का कमिशनर निप्ट किया गया है दोस्तों आपको बता दें अमरपाल सह बर्तमान में कुटीर और ग्रामुद्यों के विभाग में उपसजों के रूप में पदस्त है लेकिन अब सागर संभाग के नए कमिशनर होंगे अमरपाल सह है हाली में कहां राज्य इस्तरिय सौटगन चेंपियनशिप का आयोजन किया गया है दोस्तों इसका सही ओप्शन है भूपाल हाली में Bhopal में राज इस्तरिय शॉर्टगन शेंपểnशिप का आयोजन राज आजन किया गया है दोस्तो Bhopal में 9 वी राज इस्तरिय सॉर्टगन शेंपिरशिप की जा रही है दोस्तो इसमें जूनियर और सीनियर दोनों केटिगरी के छात्रक हिस्सा ले रही है अब दोस्तों बात आईए भोपाल की तो आपको मैंने कुछ important fact भोपाल के बारे में बताये थे आप वीडियो को पॉस कीजिए और उन important fact को याद कीजिए चलते हैं next question पर दो हाली में किसे भोपाल संभाग का अपर आयुक्त दोस्तों आपको बता दें प्रीती जन राजस्व सिक परिक्षन साला इंदोर में प्राचारी थी लेकिन अब ये सागर भोपाल संभाग की अपर आयुक्त होंगी दोस्तों स्क्रीन पर आपको कुछ और नाम देख रहे होंगे इनके बारे में भी बता दें तो तनभी हुड़ा दोस्तों इन्हें हाली में मंडला जला पंचायत का CEO बनाया गया है वहीं बात करें रितू बाफना की तो इन्हें हाली में सतना जला पंचायत का CEO बनाया गया है और बात करें राम प्रताप सह जादोन की तो इन्हें दोस्तों हाली में जवलपुर अपर आयपत बनाया गया है तो इतना आपको इन चारों की बारे में याद रखना है दिल्ली में सबसे ज़्यादा स्वार उर्जा पैदा करने वाली विल्डिंग कौन सी है तो दोस्तों इसका सही ओफ्यन है सुप्रीम कोर्ट की विल्डिंग हाली में सुप्रीम कोर्ट की विल्डिंग दिल्ली में नई बनाई गई है जो सौर उर्जा उत्पन करने में दिल्ली में पहले इस्थान पर है दोस्तों बारह एकड में यह अमारत बनाई गई है और 5 ब्लोक है इसमें कुल 885 करोर रुपए में यह बिल्डिंग बनाई गई है दोस्तो आपको बता दे 1400 कलो वर्ट सोलर उर्जा पैदा करती है यह बिल्डिंग दोस्तो आपको बता दे 40% खुद की इस्तिमाल में खर्च की जाएगी बिल्डिंग की जो सौर उर्जा होगी वह है तो आपको याद रखना है दिल्ली में सबसे ज़्यादा सौर उर्जा पैदा करने वाली बिल्डिंग है सुप्रीन कोट की नई बिल्डिंग किस नदी पर मद्यप्रदीश का पहला जल विद्युत केंदर बनाया गया है तो दोस्तो इसका सही ओफ्षन है चंबल नदी पर चंबल नदी पर मद्यप्रदीश का पहला जल विद्युत केंदर बनाया गया है दोस्तो आपको बता दे मद्यप्रदेश में चंबल नदी पर 1960 और 61 में मंद्यसोर में गांधी सागर विद्यूत केंदर की इस्थापना की गई जो मद्यप्रदेश का पहला जल विद्यूत केंदर है दोस्तो अब बात आईए चंबल की तो आपको कुछ important fact चंबल नदी के बारे में बता दे दोस्तो चंबल नदी मद्यप्रदेश, राजस्तान और उत्तर प्रदेश में भायती है चंबल नदी का जो उद्गम इस्थल है वह जाना पाव पहाड़ी है जो मद्यप्रदेश के महू में इस्थित है दोस्तो यह यमना नदी में मिलती है और यह मिलती कहां है इटावा यूपी में आपको बता दें इस नदी की जो लंबाई है वह 965 किलो मीटर है तो आपको इतना इस नदी की बारे में याद रखना है चलते हैं नेस्ट कोश्चन पर मद्यप्रदेश माइनिंग कॉर्पोरेशन की इस्थापना कप की गई थी तो दोस्तो इसका सही उफ्षन है 1962 में 1962 में मद्धिपर्दीश माइनिंग कोर्कुरेशन की स्थापना की गई थी इसकी स्थापना भोपाल में की गई है दोस्तो आपको बता दें 1955 में यहाँ पर मद्धिपर्दीश वित्ति नगम की स्थापना की गई थी इंदोर में 1981 में दोस्तो मद्यप्रदीस हत करगा और हस्त शिल्फ बिकास निगम की स्थापना भूपाल में की गई थी 1976 में भूपाल में मद्यप्रदीस हेंडलूम संचालैनी की स्थापना की गई थी दोस्तो आपको एको important effect बता रहें इन दोर में मत्यप्रदीश बस्त्र उद्योग निगम है जो 1970 में बनाया गया था और मत्यप्रदीश वित्य निगम 1955 में इन दोर में बनाया गया था इसके अलावा दोस्तों जो भी मद्यप्रदीश, विकास निगम जैसे अध्योगे की विकास निगम, लगू उद्योग निगम, खादी और ग्राम उद्योग गोड, माइनिंग कॉर्पूरेशन, हस्त शिर्फ, मंडल इन सभी की इस्थापना दोस्तों भोपाल में की गई है इसका सही अफ्षन दोस्तों 1848, यानि 1848 में मालवा अकवार प्रिकाशित किया गया था दोस्तों आप बात करते हैं क्वेशन आप दे की तो आज का क्वेशन है हाली में 71 वर्षवाद किस एयरपोर्ट को इंटरनेशनल क्लब में शामिल किया गया है इसका अंसर आफ हम कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके अंसर का इंतिजार करेंगे तो दोस्तों आप मारे चैनल Study Universe को सब्सक्राइब कीजिए वीडियोस को लाइक कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए और जाधे से जाधे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं और वीडियोस को भी शेयर नहीं कर रहे हैं कर पर आप वीडियोस को शेयर जरूर करें तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तो नमस्कार, have a nice day